अंतरिक्ष में दिखा राक्षस. दुरलब गैलेक्सी में पैदा हो रहे हजारों सितारे, वैज्ञानिक मान रहे बड़ी कामियाबी वैज्ञानिकों ने एक अंतरिक्ष राक्षस की खोज की है. जमीन पर मौझूद दूरबीन में पहली बार एक चमकती हुई बूंद के तौर पर दिखाई दी थी. लेकिन हबल टेलीसकोप की तस्वीरों से ये पूरी तरह गायब हो गई. इसकोप की तस्वीर में अब यह देखने को मिल रही है. नासा के वैज्ञानिकों ने जेम्स वे के खगोल विदों का ध्यान अपनी तरफ खींचा है. वैज्ञानिकों ने दूरबीन के डेटा का विशलेशन किया. वैज्ञानिकों ने इस गैलक्सी को Aztex C71 नाम दिया है. वैज्ञानिकों ने पाया कि यह आकाश गंगा, बिग बैंक के लगभग 9 करोड साल के बाद अस इस खोज से वैज्ञानिकों को शुरुवाती ब्रह्मांड को समझने में क्रांतिकारी बदलाव आ सकता है. वैज्ञानिकों ने शुरुवात में सोचा था कि सितारों की नरसरी दुरलब होती है. लेकिन आकाश गंगा ने संकेत दिया है कि यह वास्तव में 3-10 गुना अध यह चीज बेहद मुश्किल से दिखाई देती है जो मेरे लिए बेहद रोमांचक है. यह संभावित रूप से हमें बता रहा. है कि आकाश गंगाओं की एक पूरी आबादी हमसे छिपी है. मैक किनी और उनकी टीम 10 लाख आकाश गंगाओं की पहचान करने के लक्षे के लेकिन हबल स्पेस टेलिसकोप की खींची फोटो में यह पूरी तरह से गायब थी. हालांकि जेम्स वेब टेलिसकोप इंफ्रारेड प्रकाश को पकड़ सकता है. ऐसे में उसने इससे जुड़ी चुनौतियों पर काबू पा लिया. मंगोलिया में शुकरवार और शनिवा मंगोलिया में एक हैरान करने वाली घटना देखने को मिली है. यहां रात में आसमान खून की तरह लाल हो गया. इसके कारण स्थानिये लोगों में डर फैल गया. यह एक असाधारन खगोलिय घटना थी. क्योंकि शुकरवार और शनिवार की सुभह सबसे दुरलब अरोरा घटनाओं में से एक देखने को मिला. इस लाल रंग के लिए एक सोर तूफान को जिम्मेदार ठहराया जाता है, जो प्रिथवी से टकराया. इस कारण एक ऐसा द्रिश्य देखने को मिला, जिसने सभी को आश्चर्य चकित कर दिया. आसमान में दिखने वाली इस रंगीन र प्रिथवी की सतह से 241 कीमी उपर वायू मंडल बेहत पतला है. यहां उच्च उचाई पर ऑक्सीजन के साथ सौर कंट टकराते हैं और इस क्रिया के कारण दुरलब रोशनी दिखती है. अरोरा में लाल रंग सबसे ज्यादा दुरलब होता है. तीवर सौर गतिविधी को ल सौर कंट पहली बार प्रिथवी से टकराए थे. सौर कंट जब उच्च उचाई पर ऑक्सीजन अनुओं से टकराते हैं तो यह लाल अरोरा बनते हैं. अधिक उचाई पर ऑक्सीजन का घनत्व कम होता है. यह प्रक्रिया नियोन रोशनी की तरह काम करने के समान है जिसमें उत्तेजित गैस परमानू अपनी जमीनी स्थिती में लोटने पर प्रकाश के फोटॉन छोड़ते हैं. एतिहासिक रूप से लाल अरोरा को सबसे शक्तिशाली भूचुम्ब की यह तूफानों के दौरान देखा गया है. साल अठारा सो उचातर की कैरिंग्टन घटना रिक गोलिया के अरोरा ने विज्ञानिकों को इसके बारे में ज्यादा समझने में मदद दी है. हमारे ब्रह्मांड में कई आश्चर या चकित चीजें होती रहती हैं. धर्ती से देखने पर ये तारे टिम्टिमाते हुए नजर आते हैं. हालांकि वो प्रिथवी से अर्बों कि काश को प्रिथवी पर पहुँचने से पहले विक्रित कर देती है.